आपको बता दें कि बैसाखी पर सीएम योगी का एक्स पर पोस्ट सामने आया है। बैसाखी की सिख बंधुओं और प्रदेशवासियों को बधाई सीएम योगी आदित्यनाथ की तरफ से दी गई है। बैसाखी नव ऊर्जा, नई फसल के स्वागत का प्रतीक है, सभी के जीवन में संपूर्णता, संपन्नता आए, सीएम योगी की तरफ से ये कहा गया। इस पोस्ट में अन्नदाता किसान समृद्ध हों। तो देखिए किस तरीके से योगी आदित्यनाथ की तरफ से ये खूबसूरत पोस्ट किया गया है। बाकायदा देखिए आप किस तरीके से बैसाखी का पर्व यहाँ पर मनाया जा रहा है और ये जो पर्व है किस तरीके से संपन्नता, संपूर्णता का ये संदेश जीवन में देता है। ऐसे में नई फसल, नव ऊर्जा के स्वागत का प्रतीक ये पर्व है और सीएम योगी की तरफ से सभी सिख बंधुओं और प्रदेशवासियों को बधाई दी गई है।
बिल्कुल, देखिए बैसाखी का जो त्योहार है खासतौर पर पंजाब राज्य में मनाया जाता है। देश विदेश में बैसाखी के अवसर पर विशेषकर पंजाब में मेले लगते हैं। लोग सुबह सवेरे उठकर नदियों में स्नान ध्यान करके मंदिर जाते हैं, गुरुद्वारे जाते हैं, लंगर लगाए जाते हैं, चारों तरफ प्रसन्नता दिखाई देती है। और गेहूं को पंजाबी किसान कनक यानी कि सोना मानते हैं। ये फसल किसान के लिए सोना होती है, उसकी मेहनत का रंग दिखाई देता है। बैसाखी का नाम गेहूं की कटाई से ही शुरू हो जाता है। बैसाखी का पर्व काफी धूमधाम से आज मनाया जा रहा है।
खबरों में बात अब सियासत से जुड़ी खबरों की। लालू के करीबी ने छोड़ी पार्टी, लालू को पत्र लिखकर इस्तीफा दे दिया। आपको बता दें कि चुनाव से पहले आर जे डी के बड़े नेता ने इस्तीफा दे दिया है। पूर्व सांसद अशफाक करीम ने इस्तीफा दे दिया। लालू के करीबी हैं अशफाक और इस बीच उनके द्वारा चिट्ठी लिखकर यहां पर इस्तीफा प्रिया दे दिया गया है।
राष्ट्रीय जनता दल के एक बड़े नेता के तौर पर उनकी गिनती होती है। कई मौके पर उन्होंने पार्टी में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, लेकिन अब अशफाक करीम का जाना जाहिर है कि पार्टी के लिए एक बड़ी क्षति होगी, क्योंकि लालू प्रसाद यादव के बहुत करीबी के तौर पर उन्होंने काम किया है, लेकिन चुनाव से पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया, आर जे डी के बड़े नेता का इस्तीफा। और सबसे बड़ी बात है कि अशफाक करीम क्या अब किसी दूसरे राजनीतिक दल का हिस्सा बनेंगे या फिर क्या कुछ कदम उठाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह भी कि जो MY समीकरण की बात आर जे डी करती है, राष्ट्रीय जनता दल करती है, जिसको लेकर के पंद्रह साल तक आर जे डी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव बिहार की सत्ता में काबिज रहे, अब ऐसे में उस वोट बैंक में क्या संदेश जाएगा, क्योंकि एक बड़े नेता हैं और उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। लालू प्रसाद यादव को पत्र लिख करके उन्होंने इस्तीफा दिया। हालांकि आर जे डी की तरफ से अभी हमें इंतजार करना होगा कि और क्या कुछ रिएक्शन सामने आते हैं, क्या मान मनोबल का दौर भी चलेगा, ये देखना भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण। लेकिन फिलहाल के लिए बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर। आगे बढ़ते हैं। भारत को उन्नीस सौ बासठ की जंग से सबक लेना चाहिए था और बॉर्डर इंफ्रा बढ़ाना चाहिए था। एस जयशंकर ने कार्यक्रम में कहा, चीन से सटे सीमा पर बुनियादी ढांचे के निर्माण पर जोर, चीन से सटे बॉर्डर पर इंफ्रास्ट्रक्चर का बजट चार गुना बढ़ा। ये विदेश मंत्री एस जयशंकर जो कि कई मसलों पर अपनी बात पहले भी कई बड़े प्लेटफॉर्म पर रख चुके हैं, और उन्होंने कहा कि कैसे पहले की जो सरकार थी उसने ध्यान नहीं दिया। अगर उस वक्त ध्यान दे दिया गया होता, अगर जो बॉर्डर के एरियाज हैं वहाँ पर वैसे इंफ्रास्ट्रक्चर कदम उठाए जाते, उनके बुनियादी ढांचों को मजबूत किया जाता, तो आज परिस्थितियां कुछ और होती। इस संबंध में जब विदेश मंत्री एस जयशंकर से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ बासठ की जंग से हमने सबक नहीं लिया था। आ, आ, उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि अभी जो मौजूदा सरकार है उसका किस तरीके से फोकस है, यही का वजह है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर का जो बजट है उन तमाम एरियाज में वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। चीन से सटे सीमा पर बुनियादी ढांचे पर उन्होंने जोर दिया और ये कहा कि किस तरीके से वो हमारी प्रायोरिटी लिस्ट में है, यानी कि प्राथमिकताओं में शुमार है, और मौजूदा सरकार ने इसको लेकर के पहले भी कई सारे कदम उठाए हैं, इस बात का भी उन्होंने जिक्र किया। और साथ ही साथ जो पूर्ववर्ती सरकार थी उस पर भी उन्होंने सवाल उठाया। पलक।
बिल्कुल, और अब आगे बढ़ेंगे। दो हज़ार चौदह के बाद बदल गया आतंकवाद से निपटने का तरीका, ये कहा है विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। विदेश नीति में भी बदलाव किया है। उन्होंने कहा आतंकवाद किसी भी स्थिति में स्वीकार्य नहीं किया जा सकता। आज दुनिया को पता है कि पाकिस्तान आतंकवाद फैला रहा है। दरअसल आपको बता दें, युवाओं को संबोधित कर रहे थे एस जयशंकर। इस दौरान विदेश मंत्री से जब पूछा गया कि ऐसे कौन से देश हैं जिनके साथ भारत को संबंध बनाए रखना बहुत कठिन है, इस पर जवाब दिया एस जयशंकर ने और कहा कि आज सबसे बड़ी चुनौती है तो सिर्फ पाकिस्तान। कार्यक्रम के दौरान एस जयशंकर ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी दो हज़ार चौदह में आए, लेकिन ये समस्याएं दो हज़ार चौदह में शुरू नहीं हुई, ये समस्याएं उन्नीस सौ सैंतालीस में शुरू हुई। उन्होंने कहा उन्नीस सौ सैंतालीस में जो लोग पाकिस्तान से कश्मीर आए उन्होंने वहां पर हमले किए, ये आतंकवाद था। वो शहरों गांव को जला रहे थे, लोगों की हत्याएं कर रहे थे। पाकिस्तान ने कश्मीर में जमकर हंगामा किया, आक्रमणकारियों को भेजा। हालांकि हमारी सेना ने उनका मुकाबला किया। जब भारतीय सेना अपनी कार्रवाई कर रही थी तब हम रुक गए और संयुक्त राष्ट्र में चले गए। ये कहते हुए नजर उन्होंने ये भी कहा कि आतंकवाद किसी भी कीमत में बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। विदेश मंत्री ने कहा कि हम शुरू से अगर स्पष्ट होते कि पाकिस्तान आतंकवाद का इस्तेमाल कर रहा है या हमें किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। अगर कोई देश आपको बातचीत की मेज पर लाने के लिए आतंकवाद का सहारा लेता है तो ये किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं होगा।
तो देखिए किस तरीके से जाहिर सी बात है जो पहले स्थिति वो बदल चुकी है और अब ऐसे में जो हिंदुस्तान है वो जानता है कि घर में घुसकर किस तरीके से जवाब दिया जाता है और आतंकवाद बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है। ये बात एस जयशंकर की तरफ से कही गई। आगे बढ़ते हैं, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने तमिलनाडु में रोड शो किया। तंजावुर में बीजेपी के लोकसभा प्रत्याशी के समर्थन में सीतारमण की तरफ से प्रचार किया गया। डी एम के Congress पर जमकर उनकी तरफ से वार किया गया। तो निर्मला सीतारमण क्योंकि तमिलनाडु के दौरे पर और ऐसे में उन्होंने जो राज्य सरकार है उस पर भी हमला बोला। इतना ही नहीं, Congress को भी आड़े हाथों निर्मला सीतारमण की तरफ से लिया गया।
आगे बढ़ते हैं, अगली खबर का रुख करते हैं। आपको बता दें, असम के जोरहाट में मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने रोड शो किया और जनसभा को संबोधित किया। Congress के ऊपर जोरदार पलटवार उनके द्वारा किया गया। असम की अस्मिता को बचाए रखने के लिए विरोधियों को सबक सिखाने की बहुत ज्यादा जरूरत है यहाँ पर, और Congress के ऊपर निशाना साधते हुए नजर आए पलक।
असम की अस्मिता को बचाना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा इस बात का जिक्र करते हुए जोरहाट में वो मौजूद है और चुनावी दौर है और लगातार क्योंकि इस पूरे इलाके में आप देखेंगे तो असमिया का जो मुद्दा है वो बहुत ज़्यादा प्रमुख है और इसी वजह से वो जब यहाँ पर पहुँचते हैं तो उन्होंने इस बात का जिक्र किया। आगे बढ़ेंगे बात कर्नाटक की, जहाँ पर गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत पहुंचे और इस दौरान बीजेपी के समर्थन में उन्होंने वोट की अपील करते हुए नजर आए। कर्नाटक में बाकायदा उनका रोड शो हुआ। ये तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर, भव्य रोड शो मुख्यमंत्री की तरफ से कहा किया गया। कारवार में बीजेपी के प्रत्याशी रूपाली संतोष नाइक के समर्थन में उन्होंने रोड शो किया। इस दौरान भव्य तरीके से उनका स्वागत होता है और उसके बाद रोड शो की तस्वीरें आप देखिए कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के जो तमाम कार्यकर्ता, तमाम नेता वो यहाँ पर मौजूद थे। कर्नाटक का भी जो चुनावी रण है वो बहुत ज़्यादा दिलचस्प हो चुका है। लगातार भारतीय जनता पार्टी के जो दिग्गज हैं वो यहाँ पर पहुंच रहे हैं, प्रचार प्रसार कर रहे हैं। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री का ये पूरा दौरा था जहाँ पर उन्होंने भव्य रोड शो किया और इस दौरान बड़ी संख्या में कार्यकर्ताओं की, नेताओं की मौजूदगी रही और यहाँ पर आप देखेंगे प्रदेश बीजेपी के भी तमाम बड़े चेहरे इस दौरान मौजूद थे। पलक।
चलिए और अब आगे बढ़ेंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का आज है छत्तीसगढ़ का दौरा। राजनाथ सिंह दंतेवाड़ा में जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। इसके बाद राजनांदगांव पहुंचेंगे, वहां पर रैली को संबोधित करेंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। तो बैक टू बैक दौरे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के भी चल रहे हैं। अलग अलग राज्यों पर दौरा इस वक्त है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का और आज छत्तीसगढ़ पहुंचने वाले हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। यहां पर जनसभा को संबोधित करेंगे। बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में यहां पर वोट की अपील करते हुए वो नजर आने वाले हैं। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बैक टू बैक जनसभाएं हैं, दौरे हैं। बस्तर कांकेर लोकसभा क्षेत्र में चुनावी सभा आज संबोधित करेंगे। जनता और बीजेपी कार्यकर्ताओं को संबोधित करने का कार्यक्रम है। आपको बता दें कि यहाँ पर दंतेवाड़ा में सभा होगी, उसको संबोधित करने के बाद कांकेर लोकसभा क्षेत्र के बालौद में सरयू प्रसाद अग्रवाल स्टेडियम में कार्यक्रम होगा। सवा तीन बजे दोपहर का ये कार्यक्रम है जहां पर पहुंचेंगे और उसके बाद शाम को चार बजकर चालीस मिनट पर राजधानी रायपुर पहुंचने का कार्यक्रम है और वहां से फिर दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह।
तो रक्षा मंत्री का क्या है आज का पूरा कार्यक्रम, उनका स्केड्यूल आपको बताया पलक ने। आगे बढ़ेंगे, आपको बता दें कि तमाम ऐसी खबरें हैं जो न्यूज़पेपर में छपी है जिनको प्राथमिकता दी गई है। इसमें से एक बिहार की भी खबर है। दरअसल बिहार में चुनाव प्रचार के बीच पोस्टर वॉर शुरू हो चुका है। माँ बाप के राज का हिसाब दो। बिहार में जेडीयू वर्सेस आरजेडी इस वक्त चल रहा है। नेता नीरज कुमार ने पोस्टर के जरिए लालू परिवार से जवाब मांगा है। कहा है कि बिहार में हुए एक सौ अठारह नरसंहार का जवाब दो। जेडीयू नेता का सवाल, आरजेडी जवाब दे। तो देखिए किस तरीके से पोस्टर्स बड़े बड़े एक तरफ पूरे बिहार में लगाए गए, लेकिन इसी के साथ हम आपको आ, किस तरीके से नीरज कुमार ने बाकायदा सोशल मीडिया एक्स पर ये देखिए ये लिखा है कि एक सौ अठारह नरसंहार जो हुए उनको लेकर जवाब दिया जाए और माँ बाप के राज का हिसाब दो। ये तेजस्वी यादव से सवाल नीरज कुमार कर रहे हैं। लालू यादव, राबड़ी यादव जब मुख्यमंत्री थी राज्य की, उस वक्त क्या कुछ हुआ इसका हिसाब दो। यानी कि अब एक दूसरे पर वार पलटवार किया जा रहा है और हिसाब भी मांगा जा रहा है।
बिल्कुल, और इस बीच आगे बढ़ते हुए अगली खबर का भी रुख कर लेते हैं। जे डी यू से संबंधित खबर आपको बताई, अब बी एस पी से जुड़ी खबर आपको बता देते हैं। लोकसभा चुनावों को लेकर बी एस पी ने जारी की अपनी एक और लिस्ट। बी एस पी ने चौथी लिस्ट अपनी जारी की है। अब इस लिस्ट में नौ नाम कुल मिलाकर शामिल हैं। चौथी सूची में नौ उम्मीदवारों के नाम शामिल किए गए हैं, जिसमें आजमगढ़ से भीम राजभर को टिकट बी एस पी के द्वारा दिया गया है। एटा से मोहम्मद इरफान को मौका दिया गया है। कुल मिलाकर नौ नाम इस चौथी लिस्ट में शामिल है। और देखिए, मायावती खुद बी एस पी सुप्रीमो है और वो भी अब जनसभाएं करती हुई, जनता को संबोधित करती हुई, चुनाव प्रचार करती हुई मैदान में नजर आने लगी हैं। इस बीच बी एस पी ने चौथी लिस्ट अपनी जारी कर दी है। आजमगढ़ से यहां पर टिकट दिया गया है और इरफान को एटा से टिकट दिया गया है।
तो ये चौथी सूची जो कि बी एस पी बहुजन समाज पार्टी की तरफ से जारी की गई। आगे बढ़ते पश्चिम बंगाल में ई डी ने एक बड़ी कार्रवाई की है, उसका जिक्र कर लेते हैं। सहायक शिक्षक भर्ती घोटाले में ई डी ने एक्शन लिया है। ई डी ने दो सौ तीस करोड़ साठ लाख की संपत्ति को अटैच किया। प्रसन्न कुमार रॉय, शांति सिन्हा के नाम पर ये संपत्तियां हैं। सहायक शिक्षक भर्ती घोटाला मामला और इसमें लगातार ई डी का एक्शन देखने को मिल रहा है। और इसी कड़ी में जब ई डी की टीम यहां पर पहुंचती है तो इन संपत्तियों को अटैच किया गया। हालांकि आपको मालूम है कि इसको लेकर के पश्चिम बंगाल की सियासत भी काफी गर्म रही, लेकिन इस पूरे मामले में अब ई डी ने एक और एक्शन लिया है। इन संपत्तियों को अटैच किया गया है और ये कहा जा रहा है कि आने वाले वक्त में इस पूरे मामले में, इस पूरे घोटाले का दायरा और भी ज्यादा बढ़ सकता है और ऐसी कार्रवाई प्रदेश में और भी ज्यादा देखने को मिल सकती है। और जाहिर है कि चुनावों को लेकर के यहाँ पर जो तमाम राजनीतिक दल है वो इस मसले पर भी आमने सामने आ गए। टी एम सी तमाम तरह के आरोप लगा रही है, लेकिन इन सब के बीच वहां पर ई डी का एक्शन बदस्तूर जारी है।
चलिए और अब आगे बढ़ेंगे, बात होगी रामेश्वर कैफे में जो ब्लास्ट हुआ था उसमें एन आई ए ने बड़ा एक्शन लिया है। बेंगलुरु से ये खबर आपको बता रही है। एन आई ए ने एक्शन यहां पर लिया है, आरोपियों को हिरासत में ले लिया है। दोनों आरोपी पश्चिम बंगाल से लिए गए हैं हिरासत में। आरोपी के नाम है अब्दुल मतीन और मुसाबिर हुसैन, जिनको हिरासत में लिया है। एन आई ए को मिली है तीन दिन की ट्रांजिट रिमांड। तो बड़ी खबर है, आपको याद होगा एक मार्च को बेंगलुरु के रामेश्वरम कैफे में ब्लास्ट हुआ था और उसके बाद से एन आई ए की इसमें एंट्री होती है। एन आई ए ने कई जगह पर छापेमारी इसको लेकर की और अब बड़ी सफलता मिली है। दो आरोपी हैं जिनको गिरफ्तार कर लिया है। दोनों की गिरफ्तारी कोलकाता के पास से हुई। एन आई ए अब दोनों से पूछताछ करेगी। एक ब्लास्ट का मास्टरमाइंड है तो दूसरे ने ब्लास्ट को अंजाम दिया था, जिनकी गिरफ्तारी हुई है। तो पकड़े गए आरोपियों के नाम है अब्दुल मतीन ताहा और मुसाविर हुसैन शजेब। दोनों से एन आई ए लगातार पूछताछ कर रही। बताया जा रहा है कि ब्लास्ट के बाद ये आरोपी कोलकाता के गुप्त स्थान पर छिपे हुए थे, जहां से उनको धर दबोचा गया है। दोनों आरोपी हैं। आपको बता दें जो अब्दुल मतीन है वो उस पर पूरे आतंकी अभियान का जो मास्टरमाइंड था ये है। साथ ही जो अब्दुल है उसने ब्लास्ट की योजना बनाई और विस्फोट को अंजाम देने में शजीब का साथ दिया और इसी आरोप में दोनों की गिरफ्तारी हुई है, डिटेन कर लिया गया है और अब इनसे पूछताछ हो रही है हिरासत में लेने के बाद।
चलिए आगे बढ़ते हैं, बात चुनावी कैंपेन की कर लेते हैं क्योंकि अनूठे तरीके इसमें दिखाई दे रहे हैं। कहीं सरसों का तेल बनाए स्टार प्रचारक तो कहीं एक सौ आठ तीरों से शरीर को छेदा गया है। तो देखिए किस तरीके से अलग अलग तरीके से प्रचार किया जा रहा है। चुनावी कैंपेन में जनता को साधना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े, इसीलिए अलग अलग तरीके निकाले जा रहे हैं। और इन्हीं जो अलग तरीके हैं, अनूठे तरीके हैं, उसमें यह है कि कहीं पर सरसों का तेल स्टार प्रचारक बना है।
आगे बढ़ते हैं, अगली खबर का रुख करते हैं। तिहाड़ जेल जाकर पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान करेंगे केजरीवाल से मुलाकात। और ये देखिए, इससे पहले भी उन्होंने मुलाकात करने के लिए कहा था और हालांकि उनको परमिशन नहीं मिली थी। तब पंद्रह अप्रैल को बारह बजे ये मुलाकात होगी। अब परमिशन मिली है, जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकात को किया जाएगा, कोई वी I P treatment नहीं दिया जाएगा। तो भगवंत मान अरविंद केजरीवाल के साथ में मुलाकात करेंगे। इससे पहले भी हमने इसी बुलेटिन के माध्यम से बताया था कि दोनों मुलाकात करना चाहते थे, साथ साथ में संजय सिंह ने भी मुलाकात करने के लिए परमिशन मांगी थी, लेकिन तिहाड़ जेल के रूल्स और रेगुलेशंस की वजह से उस समय मुलाकात के लिए परमिशन नहीं दी गई थी। लेकिन फिलहाल जेल मैनुअल के मुताबिक ही मुलाकात होगी, ये बात स्पष्ट कर दी गई है। और केजरीवाल के साथ में भगवंत मान, जो कि मुख्यमंत्री है पंजाब के, मुलाकात करेंगे। प्रिया,
आगे बढ़ेंगे, दिल्ली शराब घोटाले मामले से ही जुड़ी दूसरी खबर भी है। मनीष सिसोदिया को राहत नहीं, राउज एवेन्यू कोर्ट ने चौबीस अप्रैल तक उनकी जो जुडिशियल कस्टडी है उसको बढ़ा दिया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिल्ली के पूर्व डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर की पेशी हुई थी और इसी दौरान कोर्ट से उन्हें एक बार फिर से झटका लगा, उन्हें राहत नहीं मिली है। आबकारी नीति में घोटाले का ये पूरा मामला सी बी आई और ई डी के रडार पर रहे, उनको अरेस्ट किया गया, उन्होंने जमानत के लिए याचिका दायर की लेकिन उन्हें राहत नहीं मिली। और अब इस पूरे मामले में यानी कि अब जो फैसला हुआ है वो ये कि अभी भी वो जेल से रिहा नहीं होने वाले हैं, क्योंकि अब जो कस्टडी है वो चौबीस अप्रैल तक बढ़ा दी गई है। राउज एवेन्यू कोर्ट में उनको पेश होना था, वर्चुअली उनकी पेशी हुई और इसी दौरान कोर्ट ने उनकी जुडिशियल कस्टडी को बढ़ा दिया।
चलिए और अब आगे बढ़ेंगे। दिल्ली शराब घोटाला मामले में सी बी आई को मिली के कविता की रिमांड। तीन दिन की सी बी आई कस्टडी में वो रहने वाली हैं। कोर्ट से मिली है पांच किताबें साथ रखने की अनुमति। उनके द्वारा कुछ छूट मांगी गई थी तो इसमें अब पांच किताब साथ रखने की अनुमति उनको मिल गई है। तो ये बड़ी जानकारी आपको बता दें, सी बी आई को मिल गई है कि कविता की रिमांड, अब उनसे पूछताछ होगी। तीन दिन सी बी आई की कस्टडी में रहने वाली के कविता। हालांकि जानकारी ये मिल रही है कि बार बार जो उनसे पूछताछ हो रही है उस पूछताछ में सहयोग उनके द्वारा नहीं हो रहा। कुछ सवालों के जवाब हैं जो सी बी आई पता करना चाहती है, ई डी पता करना चाहती है, लेकिन उनको वो सवालों के जवाब नहीं मिल रहे और कहीं ना कहीं यही वजह है कि बार बार उनकी रिमांड है उसको बढ़ा दिया जा रहा है और अब और रिमांड यहां पर मिल चुकी है। दिल्ली शराब घोटाले में आरोपी हैं कि कविता, तीन दिन अब वो सी बी आई की कस्टडी में रहेगी। सी बी आई की टीम उनसे अब पूछताछ इस पूरे मामले में आगे करने वाली है।
आगे बढ़ते हैं, बात हरियाणा की करेंगे। हरियाणा के महेंद्रगढ़ बस हादसे के बाद एक्शन में सरकार है। बीस अप्रैल से स्कूल बसों में चलेगा विशेष चेकिंग अभियान। सभी बसों में स्पीडोमीटर और सी सी टी वी कैमरा लगाना अनिवार्य होगा ताकि स्पीड कितनी है बस की, ड्राइवर किस गति के साथ बस को दौड़ा रहा है, ये चेक किया जाएगा। इसके अलावा सी सी टी वी कैमरास भी लगाए जाएंगे सभी जो बसें सरकारी स्कूलों में, क्योंकि इससे ये होगा कि जो बच्चे हैं उनके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जो ड्राइवर है, जो कंडक्टर है, उनका किस तरह का बिहेवियर है। क्योंकि जिस तरीके से महेंद्रगढ़ में हादसा हुआ, बस पलट गई और ऐसे में बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनको अपनी जान गंवानी पड़ी। ये कहा गया कि जो ड्राइवर था वो नशे की हालत में था। तमाम सवाल खड़े हुए, जो परिजन थे उनका रो रो का हाल बुरा था, बेहाल वो थे। और इसके बाद अब सरकार एक्शन में, हालांकि कार्रवाई तो इस पूरे मामले में पुलिस की तरफ से की गई, जो प्रिंसिपल था उनको गिरफ्तार किया गया, इसके अलावा भी तमाम एक्शन लिए गए, लेकिन अब जो सभी बसें उसमें स्पीडोमीटर और सी सी टी वी कैमरा लगाना अनिवार्य होगा।
तो देखिए फिलहाल ये बड़ा निर्णय लिया गया है जो कि एक पॉजिटिव पहल है। फिलहाल आगे बढ़ते हुए अगली खबर, इतिहास रचेंगे गोपीचंद थोटाकुरा, अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले दूसरे भारतीय वो बनने जा रहे हैं। न्यू शेफर्ड पच्चीस मिशन के तहत यात्रा की जाएगी। उड़ान की तारीख का जल्द ऐलान किया जाएगा। उन्नीस सौ चौरासी में यात्रा करने वाले राकेश शर्मा थे पहले भारतीय और अब ऐसा करने वाले थोटाकुरा दूसरे यात्री बनने वाले हैं।
एन बी टी ने इस खबर को जगह दी है और ये सबसे आखिरी पन्ने में कॉलम में है कि अंतरिक्ष में इतिहास रचेगा ये भारतीय। गोपीचंद थोटाकुरा टूरिस्ट के तौर पर स्पेस की सैर पर निकलने वाले पहले भारतीय के रूप में इतिहास रचने को पूरी तरीके से तैयार हैं। Gopichand space company Blue Origin के न्यू शेपर्ड मिशन में शामिल होंगे। ये कहा जा रहा है कि छह लोगों की टीम स्पेस में जाएगी। अगर लॉन्च सफल रहा तो गोपीचंद उन्नीस सौ चौरासी में विंग कमांडर राकेश शर्मा के बाद स्पेस में जाने वाले दूसरे भारतीय नागरिक और देश के पहले सिविल एस्ट्रोनॉट बन जाएंगे। फिलहाल खबरों में आगे बढ़ते हैं। राजीव गांधी की तरह राहुल को भी नहीं थी सियासत में रुचि, फैसलों से न डिगना ताकत, ए के एंटनी ने यह दावा किया। राहुल गांधी एक दृढ़ निश्चयी और साहसी नेता हैं, ये उनकी तरफ से कहा गया। तो एक कार्यक्रम में वो सम्मिलित थे और इसी कार्यक्रम में वो अपनी बात रखते हुए राहुल गांधी को लेकर के उनका कहना था कि राहुल गांधी को भी राजीव गांधी की तरह सियासत में आने की रुचि नहीं थी और उनकी जो सबसे बड़ी ताकत है वो ये कि फैसलों से वो पीछे नहीं हटते। साहसी नेता के तौर पर एंटनी की तरफ से कहा गया कि राहुल गांधी हैं और साथ ही साथ कई बड़ी बातों का भी जब वो उस कार्यक्रम में सम्मिलित थे तो गांधी परिवार को लेकर के उन्होंने कई बड़ी बातों का भी जिक्र किया। पलक।
चलिए और अब आगे बढ़ेंगे, बात पवन सिंह की करेंगे। दरअसल पवन सिंह बिहार की काराकाट से चुनाव लड़ेंगे, ये बड़ा, बड़ा सवाल है। मायावती से मुलाकात के बाद चर्चाएं तेज हो गई हैं। मायावती से मुलाकात हुई, सोर्सेज के हवाले से खबर ये है और ये जानकारी मिल रही है कि बी एस पी से वो दामन थाम सकते हैं। आपको याद होगा बी जे पी ने उन्हें पश्चिम बंगाल से टिकट पहले दे दिया था, आसनसोल से। इसके बाद उनके द्वारा ट्वीट किया गया, ट्वीट करके आ, कहा गया कि मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता हूं। उसके बाद चर्चा हुई कि हो सकता है कि वो बिहार की किसी सीट से लड़े। तो लगातार आ, जो चुनाव जैसे जैसे पास आ रहे हैं, बातें उतनी ज्यादा यहाँ पर हो रही हैं। लेकिन अब बड़ा सवाल ये है कि क्या बी एस पी का दामन थाम सकते हैं, क्योंकि सोर्सेज के हवाले से ये खबर मिली है कि मुलाकात हुई है बी एस पी सुप्रीमो से और उसके बाद से कयास ये और ज्यादा लगाए जाने लगे कि हो सकता है आने वाले समय में आ, वो बी एस पी का दामन थाम लें और बिहार की काराकाट सीट से चुनावी मैदान में हो।
क्योंकि पवन सिंह का ये कहना है कि उनकी मां का सपना था ये कि वो इलेक्शन लड़ें, जनता की सेवा करें और इसीलिए वो अपने मां के जो सपना है उसे पूरा करना चाहते हैं। और देखिए पहले क्योंकि बी जे पी की तरफ से आसनसोल से उनको टिकट दिया गया, लेकिन उन्होंने कह दिया था वहां से इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। इसके बाद पवन सिंह खबरें ये भी आई कि आर जे डी की तरफ भी गए, कांग्रेस से भी बातचीत की, लेकिन कहीं बात उनकी बनी नहीं। और अब आ, ये खबर आ रही है कि शायद बी एस पी से उन्हें ये टिकट मिल सकता है काराकाट सीट का। आगे बढ़ते हैं। हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया कि करना होगा कानूनी प्रक्रियाओं का पालन, छिपकर नहीं करें धर्म परिवर्तन। अखबार में बाकायदा इसको लेकर एडवर्टीजमेंट दी जाए, विज्ञापन में नाम, उम्र और पता देना अनिवार्य होगा। लोग धर्म परिवर्तन के लिए आज़ाद है। इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया कि आप कीजिए धर्म परिवर्तन, आपको कोई दूसरा धर्म अपनाना आप अपनाइए, आप इसके लिए आज़ाद हैं, लेकिन ये आप छुप छुपाए नहीं कर सकते। इसके लिए आपको बाकायदा न्यूज़पेपर में बड़ा एडवर्टीजमेंट देना होगा, नाम, उम्र और पता भी इसको लेकर आपको बताना होगा।
लाल आतंक, गढ़चिरौली में तेरह ड्रोन से निगरानी की गई, सत्रह हेलीकॉप्टर रखेंगे मतदान पर नजर, चप्पे चप्पे पर जवानों की तैनाती की जाएगी। नक्सलियों से निपटने के लिए पंद्रह हजार जवानों की तैनाती के ऑर्डर्स मिले हैं। सी आर पी एफ की सैंतालीस कंपनियां तैनात की गई हैं। और देखिए चुनाव जैसे जैसे निकट आ रहे हैं, तारीखों का ऐलान हो चुका है और इस बीच बड़ी जिम्मेदारी यहाँ पर शासन प्रशासन के ऊपर भी आती है। ऐसे में हेलीकॉप्टर्स के जरिए निगरानी रखी जाएगी। सी आर पी एफ की यूनिट्स को तैनात किया गया है, चप्पे चप्पे पर जवानों की तैनाती की गई है। लाल आतंक से निपटने के लिए गढ़चिरौली में ये निर्णय लिया गया है कि ड्रोन्स के जरिए और साथ साथ में कई सारी कंपनियां जो है सी आर पी एफ की उनको तैनात किया गया है।
और महाराष्ट्र का ये इलाका क्योंकि नक्सल प्रभावित भी है, इसी वजह से कदम। इसी बीच एक बड़ी खबर, यू पी के कासगंज में दर्दनाक हादसे की जानकारी। नहर में डूबे पांच युवकों से जुड़ी ये बड़ी खबर है, जहां पर ये चार लोगों के शव बरामद कर लिए गए हैं। एन डी आर एफ और एस डी आर एफ का रेस्क्यू जारी है। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और वहां पर गोताखोरों की सहायता ली जा रही है। दरअसल कासगंज में नहर में ये जो बच्चे थे वो भी गए थे, आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। चार लोग डूब गए और इसमें इसके बाद वहां पर जो गोताखोरों की टीम है उनको बुलाया गया और उसके बाद अब इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन जारी है।
हम्म
पलक,
बिल्कुल, इस पूरे मामले में फिलहाल जांच चल रही है। बड़ी खबर यह है, पुलिस अधिकारियों ने जानकारी दी है कि जो नहर में जो डूबे हैं उनकी उम्र चौदह साल से बाईस साल के बीच है। वहीं इस घटना के बाद से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले में आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है। आपको बता दें कि नहर में नहाने के दौरान नौ लोग डूबे थे, ये भी जानकारी मिली है। बताया गया कि नहर में नहाने के दौरान गहरे पानी में जाने की वजह से यह हादसा हो गया। जैसे ही जानकारी प्रशासनिक अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे, जानकारी मिलने के बाद गोताखोरों की मदद से नहर में डूबे हुए लोगों में से चार को बाहर निकाल लिया गया, जबकि पांच लोग अभी भी लापता है, जिनकी तलाश फिलहाल चल रही है। डूबने वाले लोग एटा जनपद के ही रहने वाले बताए जा रहे हैं। मामले पर अधिकारियों का कहना है कि रेस्क्यू ऑपरेशन अभी चल रहा है। नहर में से चार लोग सकुशल बाहर निकाले जा चुके हैं, बाकियों की तलाश अभी हो रही है। पांच युवकों को बचाने के लिए रेस्क्यू टीम निरीक्षण वहां पर कर रही है।
तो देखिए, क्योंकि तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं और काफी हैरान करने वाला ये पूरा मामला। चार लोगों के शव नहर से बरामद किए गए हैं जो लोग डूब गए थे। पांच युवक क्योंकि इस दौरान नहर में नहा रहे थे और ऐसे में ये बड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं, एन डी आर एफ और एस डी आर एफ का रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त भी जारी है। जैसे ही बाकी का अपडेट मिलेगा आपको बताएंगे।
बिल्कुल, चलिए और अब आगे बढ़ेंगे। उत्तर प्रदेश के सी एम योगी आदित्यनाथ ने एक्स पर पोस्ट किया, श्रद्धांजलि दी है। दरअसल आज जलियांवाला बाग की जो विनम्र बलिदानी उनको यहाँ पर श्रद्धांजलि देते हुए नजर आए हैं सी एम योगी आदित्यनाथ। जलियांवाला बाग भारतीय स्वाधीनता संघर्ष की उपासना स्थल है। अनगिनत क्रांतिवीरों ने अपने प्राणों की आहुति दी थी। तो आज यहाँ पर एक्स पर पोस्ट किया गया है सी एम योगी की तरफ से और पोस्ट करते हुए श्रद्धांजलि दी गई है अमर बलिदानियों को। जलियांवाला बाग के यहाँ पर गोलियां चला दी गई थी, जिसमें सैकड़ों महिला, पुरुष और बच्चे बेकसूर थे जिनकी मौत हो गई थी। तो ऐसे अमर बलिदानियों को श्रद्धांजलि देते हुए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एक्स पर उन्होंने पोस्ट किया है और पोस्ट करते हुए भावभीनी श्रद्धांजलि उनकी तरफ से यहाँ पर दी गई है।
तो तमाम खबरें आपको दिखा रहे हैं।